मैं आपको सिक्कों की क्वालिटी बताने वाला हूँ। इतने सारे सिक्कों में से मैंने अलग अलग किस्म के सिक्के छाटे हैं, मतलब दो रुपये एक रुपये में कितने प्रकार के सिक्के पाए जाते हैं वो आज मैं आपको सभी बताने वाला हूँ दोस्तों, तो बने रहिए।
दोस्तों हम पहले एक रुपये के सिक्के से शुरुआत करते हैं। ये देखो एक रुपये का छोटा सिक्का होता है, ये इससे थोड़ा बड़ा और ये इसमें थोड़े क्रॉस बने हुए हैं भारत की तरफ, और ये एक रुपये का इसके पीछे की तरफ है बाबा साहब अंबेडकर की जी फोटो, और ये इंडिया का, और इस पे दो क्रॉस के चिन्ह है और इसके दोनों तरफ पत्तियां हैं। मतलब ये एक रुपये के अलग अलग प्रकार के सिक्के हैं। अब चलते हैं दो रुपये की तरफ। अब दोस्तों हम देखते हैं दो रुपये वाले, तो इसमें इसमें एक तरफ पत्तियां हैं, इसमें दोनों तरफ पत्तियां बनी हुई हैं। अगला है दो रुपये, इसमें हाथ का निशान है, दो अंगुलियां, इसमें दो निशान है ऐसे दो, और ये दोनों आपको एक ही लग रहे हैं लेकिन इनके पीछे फर्क है। इसको तो सुभाष चंद्र बोस की फोटो है और इसके पीछे इंडिया का मैप बना हुआ है। अब चलते हैं पाँच रुपये की तरफ। पाँच रुपये के सिक्कों में देखते हैं तो इसके नीचे लहरदार पत्तियां बनी हुई है, इसके दोनों तरफ लहरदार पत्तियां है और ये साइज में भी थोड़ा सबसे मोटा होता है। और इसके पाँच रुपये नीचे लिखे हुए हैं, इसमें पाँच रुपये मोटे अक्षरों में लिखे हुए हैं, लेकिन इन दोनों का रंग सेम है, लेकिन इसमें पाँच रुपये थोड़ी डिजाइन साइज में बनाकर फिर लिखे हुए हैं। अब देखते हैं दस रुपये के। ये मुझे दस रुपये के दो सिक्के मिले, इसमें एक के ऊपर पत्तियां बनी हुई है और एक के ऊपर भारत और इधर इंडिया लिखा हुआ है। अब दोस्तों पचास पैसे का भी सिक्का आता है जो आजकल देखने को नहीं मिलता है और वो मार्केट में चलता भी नहीं है, लेकिन मुझे ये दो सिक्के मिले जो पचास पचास पैसे के हैं। मतलब इन दोनों को मिलाते हैं तो एक rupaya बनता है, लेकिन ये आजकल चलते नहीं है, बंद है और ये किसी के पास मिलते भी नहीं है, लेकिन मेरे पास तो मिल गए क्योंकि इतने में कुछ तो मिलेगा ही।
तो आपको वीडियो समझ आएगी, समझ आए लाइक बाय बाय।